हम भी सब्जी काटने वाले चाकूओं को जरा तेज रख ले पता नहीं कब कैसा मौका आए जब हमारी सब्जी अच्छे से कटेगी तो दुश्मनों के मूँ और सर भी अच्छे से कटेंगे लोगों को भड़काने वाले ये शब्द किसी और के नहीं भाजपा सांसद प्रग्या ठाकूर के है तो हम भी सब्जी काटने वाले चाकूओं को जरा तेज रख ले पता नहीं कब कैसा मौका आए करनाटका के एक प्रोग्राम में आतंगबाद की एक मामले में अरोपी रही प्रग्या ठाकूर ने अपने घरों में हथ्यार रखने के लिए उकसाया केवल बात हत्यार रखने तक सीमित नहीं थी बलकि उन्होंने लोगों को सर काटने के लिए भढ़काने की कोशिश की ये पहला मामला नहीं है जिसमें परग्या ठाकुर ने भढ़काओ बियानबाजी की है वो समाज में नफरत फैलाने वाले कामों में हमेशा अगर्नी रहती है वो 2008 के माले गाओं बम धमाके में करनल प्रोहित के साथ अरोपी रही है इस वक्त वो मेडिकल ग्राउंड पर जमानत पर बाहर है जमानत आदेश के अनुसार साधवी परग्या ठाकुर को इसलिए जमानत दी गई है क्योंकि वो स्तन कैंसर से पीडित थी और कमजोर थी और बिना सहरे के चल भी नहीं सकती थी अब यहाँ कहानी में जड़ा ट्विस्ट है जो सांसत बिना सहरे के चल भी नहीं सकती वो कभी कभी कबड़ी खेलती हैं लोगों के साथ कुछ जगा पर वो बास्केट बॉल खेलते हुए मिल जाएंगी मगर जैसे ही अदालत में पेशी का मामला आएगा फोरण वीलचेर पकड़ लेंगी अपने आपको दुनिया की सबसे बड़ी राजनेतिक पार्टी और संसकारी पार्टी कदम भरने वाली भाजपा ने इन ही आतंगवाद के अरोपी साधवी परग्या ठाकूर को 2019 में भोवपाल से अपना लोकसबा को उमीदवार बनाया और आपको मालूम है इसमें हैरानी के बाद क्या है कि ये चुनाव जीत भी गई विपक्षी पार्टीयों को क्रिमनल उमीदवार के मामले में ग्यान देने वाली भाजपा खुद एक आतंगवाद के अरोपी को अपना सांसत बनाती है शोशल मीडिया पर जब आप नज़त दोडाएंगे तो इस वीडियो के वाइरल होने के बाद से ही लोगों की तरफ से बहुत ही सक्त प्रतिकिर आई है लोगों ने इस सादवी प्रग्या ठाकूर को आतंगवाद का अरोपी बताया है और इनके खिलाफ सक्त कारवाई करने की मांग भी की है यहाँ पर एक जी नोट रखिएगा कि यह वही प्रग्या ठाकूर है जो हमारे राश्टर पिता महात्मा गांदी के हत्यारे नातुराम गोड से को एक देश बग्त और अपना अधर्श बताती है लोगों की तरफ से साफ तोर पे कहा गया है कि इस मामले में कोई कारवाई नहीं होगी यही बात अगर कोई मुसल्मान बोल देता तो अभी तक उस पर आतंगबाद की सबी धाराएं लग चुकी होती इसके साथ साथ उसे गिरफतार करके उसके घर पे बुल्डोजर चला दिया गया रहता क्यूंकि यह भाजबा की सांसद है इसलिए इन पर कोई कारवाई नहीं होगी इनको सारे गुना माफ है धन्यवाद